तो दोस्तो आज हम करने वाले हैं Godox का CL10 Multicolor Light यह एक background light है यह मैंने Amazon से मंगाया है यह मुझे पढ़ा है 4950 में चलिए देखते हैं करते हैं अनबॉक्सिंग पैकिंग तो बहुत जबर्दस की हुई है देख सकते हैं यह है अपना दोस्तो में प्रोड़क्ट Godox CL10 यह मैंने background light के लिए मंगाया है अपनी YouTube वीडियो के लिए थोड़ी वीडियो अच्छी दिखें इसके वज़े से लगबग 5000 रुपे की प्राइस है इसकी यह इसमें कुछ मिश्का manual है Godox LED webcasting ambient light CL10 warranty card है यह अपना में प्रोड़क्ट दोस्तो बहुत छोटा सा है देख सकते हैं यह mount है इसका इसका एक remote है इसकी wire है तो यह है दोस्तो यह आया है आपने को इसका stand है light है remote है और चलिए आपको इसकी अभी details बताता हूँ हाँ तो दोस्तो यह अपना Godox CL10 RGB ambient background light दोस्तो इसमें 36,000 colors है with 39 special light effects यह अपना app और remote से दोनों से operate होती है और दोस्तो इसको video light for streaming और YouTube videos के लिए यूज़ कर सकते हैं बहुत हलकी light weight है एक दम यह देखिए इसकी fitting देख लीजे आप यह देखिए यह देखिए यह निकल जाता है इसको आप कोई tripod पर भी लगा सकते हो ऐसे भी लगा सकते हो इसे horizontal में लगा सकते हैं और vertical में लगा सकते हैं और यह जो है civil mount है जैसे भी चाहिए आप गुमा सकते हैं यह देखिए table पर mount हो गई है अब जैसे आपने background को आप illuminate कर सकते हैं यह light आपको YouTube videos में followers gain करने में काम और दोस्तों यह इसका अपना remote sensor infrared remote sensor यह एक on off button इससे आप Bluetooth पेरिंग के लिए दबाएंगे तो दो बार blink होगी तो Bluetooth यह light दो बार जालेगी तो Bluetooth पेरिंग के लिए ready हो जाएगी यह Type-C का इसका connector दोस्तों यह excellent cooling design है हवा जाने के लिए यहां भी है और यहां पर भी है देख कर सकते हैं ज्यादा नहीं यह लगबग 10 watts का है तो ज्यादा पावर नहीं लेती है और दोस्तों यह no flicker light है अब वीडियो जब निकालेंगे तो screen flicker नहीं होगी made in china है दोस्तों गोडक्स जो एक reputed brand है सबको पता है made in china रहता है इसका वजन दोस्तो 270 gram है दोस्तों इसका जो अपरेट कर सके हैं यह देखिए on है off है यह brightness के लिए है कम है ज्यादा है यह RGB colors है यह music पे चलने के लिए है दोस्तों हाँ तो यह waterproof नहीं है friends ध्यान रखिए गया इसमें से पानी चला गया तो खराब हो जाएगी पानी से इसको बचा के रखिएगा इसकी वन-year warranty आती है चल अब है यह चालो होगी friends light यह off यह on color changes भी कर सकते है देखिए ग्लू यह red color changes इससे कर सकते है आप remote से देखिए दोस्तों अभी आपको इसको operate करके दिखा देते हैं देखिए यह off यह जो sensor है यह sensor के line of side में रहना चाहिए देखिए on अब colors आपको दिखा देते हैं अलग-अलग देखिए background color के लिए यह red तो already है यह देखिए change किया अलग-अलग colors आप set कर सकते हैं green light green यह देखिए blue काफी बढ़िया background light है दोस्तों एक color का आप देखिए इसमें hue change कर सकते हैं यह देखिए light जो blink होना शुरू हो गए मतलब दोस्तों कि maximum setting पर पहुँच गई है उससे आगे नहीं जाएगी देखिए और दोस्तों और भी इसमें बहुत सारे function है जैसे कि यह car का symbol लगावा है देखिए flickering हो रही है दूसरा यह music पे चलेगा कोई भी sound पे चलेगा देखिए मैं बोल रहा हूं तो यह light जल रही है देखिए देखिए अब music लगाएं के तो music के इसाब से light चलेगी यह SOS है सेवर सोल्स ऐसे बहुत से इसमें function है देखिए इसका intensity कम slow fast करने के लिए बटन है आपको speed चाहिए slow चाहिए उसके लिए अलग अलग buttons है बहुत सारे सभी तो मैं अभी नहीं बताऊंगा आप यूज करके देख लीजेगा इसको ब्राइटनेस का बढ़ाने के लिए फुल रेड हो गया देखिए दोस्तों कितना बड़ी है background कलर हो गया है ग्रीन में अभी देखिए blue इसको आप एप से भी operate कर सकते हैं एप का भी मैं आपको भी दिखा देता हूं देखिए देखिए दोस्तों यह आप के तुरू आप चेंज कर सकते हैं देखिए इसमें भी काफी बढ़िया light है यह SOS देखिए यह music के साथ through app भी कर सकते हैं फ्लैश लाइट देखिए यह party यह lightning यह देखिए broken bulb आप इसकी intensity भी चेंज कर सकते हैं देखिए अभी 50 परसंट पे हैं इसको 100 परसंट भी ले सकते हैं यह देखिए दोस्तों color picker भी है इसमें देखिए दोस्तों यह HSI यह यह आप अभी जो colors चाहिए आपको आप अप्लेट कर सकते हैं देखिए color change हो रहा है through app change कर सकते हैं आप remote अगर line of side में नहीं है तो app के through भी आप कर सकते हैं यह देखिए तो काफी बढ़िया light है दोस्तों इस budget में ऐसी light आपको मिलेगी नहीं बेजी जग आप purchase कर लीजे तो मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो like और subscribe जरू कर दीजेगा दोस्तों thank you for watching